Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। आज के वीडियो में बताने वाली हूँ, जी हाँ, षटतिला एकादशी कब है, षटतिला एकादशी व्रत, पूजा मुहूर्त, पारण समय और महत्व। जी हाँ, षटतिला एकादशी का महत्व क्या है तो आइए जानते हैं। षटतिला एकादशी 2023 पंचांग के अनुसार माघ माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को षटतिला एकादशी व्रत रखा जाता है। जानते हैं कि षटतिला एकादशी व्रत कब है, पूजा का मुहूर्त क्या है। षटतिला एकादशी 2023 पंचांग के अनुसार माघ माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को षटतिला एकादशी व्रत रखा जाता है। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा करते हैं और व्रत रखते हैं। षटतिला एकादशी की पूजा में भगवान विष्णु को तिल चढ़ाने और तिल ही दान करने का विधान है। इस दिन जो व्यक्ति ऐसा करता है उसे कष्ट दूर होते हैं, दरिद्रता खत्म होती है, जीवन में खुशहाली आती है और जीवन में के अंत समय में श्री हरि की कृपा से उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। षटतिला एकादशी व्रत कब है, पूजा का मुहूर्त क्या है, पारण का समय। षटतिला एकादशी 2023 तिथि हिंदू कैलेंडर के अनुसार इस साल माघ माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि 17 जनवरी दिन मंगलवार को शाम छः बजकर पाँच मिनट से शुरू हो रही है। ये तिथि अगले दिन 18 जनवरी बुधवार को शाम चार बजकर तीन मिनट तक रहेगी। ऐसे में दया तिथि के आधार पर षटतिला एकादशी व्रत 18 जनवरी को रखा जाएगा। षटतिला एकादशी 2023 पूजा मुहूर्त 18 जनवरी को प्रातः काल से वृद्ध योग है, जो अगले दिन 19 जनवरी को तड़के दो बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद से ध्रुव योग होगा। ऐसे में आप सुबह से ही षटतिला एकादशी व्रत की पूजा कर सकते हैं। वृद्ध योग में किए गए सदकर्मों के फल में वृद्धि होती है। ये दोनों ही योग शुभ हैं। षटतिला एकादशी पर बन रहा है स्वार्थ सिद्ध योग। षटतिला एकादशी के दिन स्वार्थ सिद्धि योग और अमृत सिद्धि योग बना हुआ है। स्वार्थ सिद्धि योग में किए गए कार्य सफल होते हैं। व्रत के दिन स्वार्थ सिद्धि योग सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट से लेकर शाम पाँच बजकर तेईस मिनट तक है। इस अवधि में ही अमृत सिद्धि योग भी बना हुआ है। ऐसे में आप षटतिला एकादशी की पूजा स्वार्थ सिद्धि योग में भी कर सकते हैं।
षटतिला एकादशी 2023 पारण समय। जो लोग 18 जनवरी को षटतिला एकादशी व्रत रखेंगे वे पारण अगले दिन 19 जनवरी गुरुवार को करेंगे। इस दिन पारण का समय सुबह सात बजकर चौदह मिनट से सुबह नौ बजकर इक्कीस मिनट तक है। इस अवधि में व्रती को पारण कर लेना चाहिए। इस दिन द्वादशी तिथि का समापन दोपहर एक बजकर अठारह मिनट पर होगा। तो कैसा लगा आप सभी को हमारा ये षटतिला एकादशी पूजा विधि? प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। मेरे वीडियो को एंड तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thanks for watching, keep support.